हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का chapter number nine rational numbers. ये हमारा Introduction वीडियो है। इसके अंदर हम जितनी भी एक्सरसाइज है हमारी उसका बेसिक हम समझेंगे ताकि जब हम एक्सरसाइज करें हमें सभी क्वेश्चन इजीली जो समझ में आ सके। तो रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, जो कि हमारे चैप्टर का नेम है रैशनल नंबर। क्या होता है रैशनल नंबर? तो सबसे पहले हमें यही समझना होगा। जो भी हमारे चैप्टर का नेम होता है ना, तो सबसे पहले हमें उसको समझना होता है कि वो हमें किसके बारे में जो है, जो पर्टिकुलर रैशनल नंबर्स हैं वो क्या है। ठीक है, हमें ये चीज समझनी है, तभी हम जो है ना आगे कर पाएँगे। तो रैशनल नंबर्स क्या है? A rational number is defined as a number that can be written in the form P upon Q, where P and Q are integers and P, uh, Q not equal zero. अब इसका क्या मतलब है? रैशनल नंबर क्या होते हैं? Rational number is defined as a number. Rational number भी एक नंबर ही होते हैं that can be written in, जिसको हम किसकी फॉर्म में लिखते हैं? P अपॉन Q की फॉर्म में। P अपॉन Q की फॉर्म का मतलब होता है अपॉन में, यानी कि फ्रैक्शन में, है ना। अगर मैं यहाँ पे लिख रही हूँ फोर अपॉन थ्री, तो ये मेरा एक रैशनल नंबर है। ठीक है, अपॉन की जो फॉर्म होती है वो हमारी रैशनल नंबर में आती है, जहाँ पर क्या होता है, जो P है हमारा वो भी एक इंटीजर होता है और जो हमारा Q है वो भी हमारा एक इंटीजर ही होता है। और हमेशा ये चीज याद रखना कि जो Q है, यानी कि जो नीचे हमारा जो डिनोमिनेटर होता है, जो Q है वो कभी भी वो इक्वल नहीं होता जीरो के। अभी हम ये इसको आगे समझेंगे। इतना समझ आ गया रैशनल नंबर क्या होता है? रैशनल नंबर हमेशा P अपॉन Q की फॉर्म में होते हैं, यानी कि अपॉन की फॉर्म में होते हैं। ठीक है, और वो जो P और Q है वो दोनों ही इंटीजर्स होते हैं, और इंटीजर्स आपको पता ही है क्या होते हैं। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देखो, फोर अपॉन फाइव क्या है? एक रैशनल नंबर है। माइनस थ्री अपॉन फाइव क्या है? एक रैशनल नंबर है, क्योंकि देखो अब माइनस थ्री अपॉन फाइव, यहाँ पे फोर भी हमारा इंटीजर है, फाइव भी हमारा इंटीजर है, माइनस थ्री भी हमारा इंटीजर है, फाइव भी हमारा इंटीजर है। इंटीजर में नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों नंबर्स होते हैं हमारे। टू भी हमारा इंटीजर है और अपॉन में माइनस थ्री। आप इसको टू अपॉन माइनस थ्री लिखो, नहीं तो हम इसको ऐसे लिखते हैं, ये जो देखो इस तरीके से माइनस फिर हमारा टू अपॉन थ्री, इस टाइप से भी हम इसको लिख सकते हैं। ये जो हमारा माइनस का साइन इधर है उसको हम यहाँ पे भी लगा सकते हैं। तो ये सब हमारे क्या है? रैशनल नंबर। अब देखो जीरो, जीरो हमारा अकेला तो नहीं है, इसके नीचे हम वन लगा सकते हैं, रैशनल नंबर हो गया। इसके नीचे वन लगा सकते हैं, इसके नीचे वन, इसके नीचे वन, ये सब हमारा पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हो गया। ये सब रैशनल नंबर हो गए। इसके नीचे आप वन लगा सकते हो, इसके नीचे वन, इसके नीचे वन, ये भी हमारा रैशनल नंबर हो गया। अब जीरो पॉइंट थ्री, यहाँ से हम पॉइंट हटा के वन डिजिट के, के बाद पॉइंट है तो नीचे वन ज़ीरो आ जाएगी, टेन बन जाएगा। यहाँ से पॉइंट हटाएँगे तो यहाँ टू डिजिट तो नीचे टू ज़ीरो आ जाएगी। तो ये सब अपॉन की फॉर्म में आ गए, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में आ गए सब। इसका मतलब ये सभी क्या है, रैशनल नंबर्स हैं। बहुत इजी है, सिंपल है, समझ में आ गया रैशनल नंबर क्या होता है, ठीक है। क्योंकि जब तक हमें यही नहीं पता चलेगा रैशनल नंबर क्या होता है, हम कैसे आगे चैप्टर करेंगे, क्या बेसिक समझेंगे, ठीक है। अब हम इसमें आगे देखते हैं। अब हम इसमें देखते हैं equivalent rational number. Equivalent fraction देखे होंगे आपने। अब हम देखते हैं इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स क्या होते हैं। हमारे सामने टू अपॉन थ्री दे रखा है, तो हमने क्या करना है, दोनों को एक ऐसे नंबर से सेम डिनोमिनेटर हो और न्यूमिनेटर, दोनों को हमने ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना सेम नंबर से। या तो आप दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर लो, या दोनों को थ्री से कर लो, या फोर से, सेम नंबर से आपने मल्टीप्लाई करना है दोनों को। मैंने यहाँ पे दोनों को टू से मल्टीप्लाई किया, टू टू जा फोर, थ्री टू जा सिक्स। इसको अगर मैं कट करती हूँ तो टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, तो क्या आ गया मेरा फिर से टू अपॉन थ्री। इसका मतलब ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। अब टू अपॉन थ्री को अगर मैं दोनों को फाइव से मल्टीप्लाई करती हूँ तब भी देखो आप इसमें क्या आएगा हमारा, ये आ जाएगा हमारा फाइव टू जा टेन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो यहाँ पे भी हमारा टू अपॉन थ्री आ गया। तो जो टू अपॉन थ्री है वो इक्विवेलेंट है फोर अपॉन सिक्स के, और टू अपॉन थ्री जो है वो इक्विवेलेंट है टेन अपॉन फिफ्टीन के, क्योंकि जब हम इसको कट करते हैं तो बार बार हमारा क्या आता है, टू अपॉन थ्री ही आता है, ठीक है। ऐसे इसको आप आगे भी कर सकते हो, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या होता है, किसी भी नंबर सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है, उसको कट करके देखना है कि सेम हमारा वही आ रहा है। अगर सेम वही आ रहा है तो वो हमारा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में आएगा, ठीक है। अब ये देखो rational number in standard form. Standard form आपको पता ही है ना, जब हम कटिंग करते हैं सिंपलेस्ट फॉर्म भी बोलते हैं उसको, लोएस्ट फॉर्म भी बोलते हैं, तीनों एक ही चीजें हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म लिखा हो, सिंपलेस्ट फॉर्म लिखा हो या लोएस्ट फॉर्म लिखा हो, तीनों एक ही बात है। अब हमारे सामने है टू अपॉन थ्री और हमें दे रखा है साथ में माइनस थ्री अपॉन में टू, ये हमारा एग्जाम्पल है। अब यहाँ पर देखो हमारे सामने जो है यहाँ पर टू अपॉन थ्री जो माइनस थ्री अपॉन टू दे रखा है, ये देखो ये हमारा क्या है, एक स्टैंडर्ड फॉर्म है, एक सिंपलेस्ट फॉर्म है, एक लोएस्ट फॉर्म है, क्योंकि इसके आगे कट नहीं हो सकता। टू और थ्री दोनों एक टेबल में नहीं आते, थ्री और टू दोनों सेम टेबल में नहीं आते। ऐसे हमें यहाँ पे एक नंबर ले रखा है हमने थर्टी सिक्स अपॉन में ट्वेंटी फोर। अब जब तक इसको हम काट सकते हैं, जब तक ये जिस टेबल में आता है तब तक हम इसको जो है कट करेंगे। जैसे सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पे देख लो थ्री टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, क्या आ गया थ्री अपॉन में टू आ गया, ठीक है। अब इससे कर सकता है, नहीं कर सकता। ऐसे यहाँ पे हमने लिया हुआ सिक्सटी अपॉन में एट्टी, जीरो से जीरो कट कर लो, टू थ्री जा टू फोर जा, क्या आ गया थ्री अपॉन में फोर। अब ये आगे नहीं कर सकता, ये इसका सिंपलेस्ट फॉर्म हो गया, ठीक है, या स्टैंडर्ड फॉर्म बोले लोएस्ट फॉर्म बोल लो। इस तरीके से हम इसको करते हैं। आगे देखते हैं। अब ये चीज देखो, rational number on a number line. अभी तक हमने नंबर लाइन करी थी ना, पहले भी करी थी हमने, फ्रैक्शन में भी हम नंबर लाइन करते हैं, डेसिमल में भी हम नंबर लाइन करते हैं, और इंटीजर्स में भी नंबर लाइन करते हैं। तो यहाँ पे भी देखो हमने एक रैशनल नंबर भी नंबर लाइन करनी है। इस तरीके से आपने लाइन जो है ड्रॉ कर लेनी है। इक्वल डिस्टेंस में हमने इसमें पॉइंट देने हैं। हमें क्या यहाँ पे करना है, हमें रिप्रेजेंट करना है three upon five number line के ऊपर। तो जीरो से स्टार्ट करो, one upon five, two upon five, three upon five, four upon five, और जहां पे फाइव अपॉन फाइव आएगा वहां वन हो जाएगा। कोई कट करेंगे तो फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, वन हो जाता है ना। थ्री अपॉन फाइव पे सर्कल कर दो। ऐसे यहाँ पे माइनस एट अपॉन फाइव हमें क्या करना है, यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है। तो शुरू हो जाओ यहाँ से, यहाँ से जीरो से शुरू हो जाओगे, जीरो से ही स्टार्ट करना है आपने। अब आपको इतना पता है कि जीरो के राइट हैंड साइड पे सब पॉजिटिव आते हैं नंबर्स हमारे, जीरो के लेफ्ट हैंड साइड पे सब नेगेटिव नंबर्स आते हैं, इसलिए हम यहाँ पे करेंगे minus one upon five, two upon five, सारे माइनस के आ जाएंगे। यहाँ पे माइनस फाइव अपॉन फाइव का क्या आएगा, माइनस वन कट हो जाएगा, तो minus six upon five, minus seven upon five और माइनस एट अपॉन फाइव पे यहाँ पे हम इसको रिप्रेजेंट कर देंगे। Minus nine upon five, minus ten upon five का मतलब है टू, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन। इस तरीके से हमने रैशनल नंबर्स को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है। अब यहाँ पे देखो कंपैरिजन ऑफ रैशनल नंबर, यहाँ पे हमें क्या करना है, कंपैरिजन करना है किसके बीच में, rational number. Which of the following two rational number is greater, दोनों में से कौन से रैशनल नंबर जो है वो ग्रेटर है, कैसे पता चलेगा। इसके लिए देखो अलग अलग मेथड होते हैं, अलग अलग तरीके से लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी करते हैं, लेकिन हम जिस मेथड से कर रहे हैं ये हमारा एलसीएम हम लेंगे पहले two upon three and five upon seven, ठीक है, ये इन दोनों में हमें कंपैरिजन करना है। तो हमें थ्री जो हमारे डिनोमिनेटर है उसका हमें एलसीएम लेना पड़ेगा थ्री और सेवन का। थ्री और सेवन का एलसीएम लेके थ्री टू जा सेवन, ट्वेंटी वन आ जाएगा। अब हमें जो दोनों के डिनोमिनेटर ट्वेंटी वन करने हैं, तो थ्री को सेवन से थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेम उसी नंबर से ऊपर मल्टीप्लाई करोगे फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फाइव को भी थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी वन और फोर्टीन अपॉन, दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो जाएंगे। तो आप बता सकते हो कि फोर्टीन ग्रेटर है कि फिफ्टीन, फिफ्टीन है तो फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी वन क्या है वो ग्रेटर है, वो किसकी वजह से आया था, फाइव अपॉन सेवन की वजह से, तो फाइव अपॉन सेवन जो है वो ग्रेटर है। जब भी हमें जो रैशनल नंबर के अंदर जब भी कंपैरिजन करना होगा वो हम इस तरीके से एलसीएम लेके इसमें करेंगे, ठीक है। अब एक चीज और देखो, हमें रैशनल नंबर्स के बीच में दो रैशनल नंबर्स के जो है बिटवीन जो है बीच के दो रैशनल नंबर्स हमें अगर बताने हो तो हम कैसे बताएंगे। कोई कई बार हमें पूछा जाता है list five rational number between one and two, एक और दो के बीच के फाइव रैशनल नंबर्स जो हमें बताने हैं। वन और टू के बीच में कोई नंबर है, कोई भी नंबर नहीं है ना, तो कैसे बताओगे बीच के फाइव रैशनल नंबर्स। उसके लिए क्या करना होता है, ये जो हमारा वन है इसके नीचे one, one upon one, two upon one, rational number हमारा नीचे वन लगा के हम इसको करेंगे। अब आप देखो उन्होंने हमने फाइव रैशनल नंबर पूछे हैं कि आपको फाइव रैशनल नंबर बताना तो फाइव से ऊपर किसी भी नंबर से, चाहे वो सिक्स हो, चाहे सेवन हो, चाहे एट हो, चाहे नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, जो भी नंबर हो, अब लेकिन वो फाइव से ऊपर होना चाहिए, उन्हीं नंबर से आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना। जैसे कि मैंने यहाँ पे टेन से कर दिया और सेम नंबर से इधर भी टेन से कर देना। तो टेन अपॉन वन को टेन से करोगे टेन, टेन को वन से करोगे टेन, टू टेन जा ट्वेंटी और वन टेन जा टेन। अब हमारे पास आ गया one upon ten, sorry ten upon ten और ट्वेंटी अपॉन टेन। अब इनके बीच क्या फाइव रैशनल नंबर लिख सकते हो, eleven upon ten, twelve upon, thirteen upon, fourteen upon and fifteen upon ten. ये हमारे बीच के फाइव रैशनल नंबर्स हो गए। इसी तरीके से आपको और भी क्वेश्चंस करने होंगे जब आपके एक्सरसाइज में आएँगे, हम वो जब करेंगे तब भी आप इसको इसी तरीके से देखना, इसी वे से हम इसको करेंगे, ठीक है। अब देखो 9.2 के जो बेसिक्स हैं, operation on rational number, addition, subtraction, multiplication, division, rational number में कैसे करते हैं। आपने पहले भी जो फ्रैक्शन में सीखा था ना कि फ्रैक्शन में हम कैसे प्लस माइनस करते हैं, सेम वही तरीका है, उसी तरीके से करना है। अगर हम इसको प्लस करना है, डिनोमिनेटर सेम है तो बहुत सिंपल है, फाइव प्लस थ्री एट हो जाएगा, एट अपॉन में फोर, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, टू आ गया, सिंपल है। डिनोमिनेटर सेम है तो बस आपने न्यूमिनेटर को प्लस करना है, ठीक है। अगर डिनोमिनेटर डिफरेंट है तो आप उसका एलसीएम लोगे, एलसीएम लेके क्या आ गया इसमें फिफ्टीन आ गया। अब नीचे वाले डिजिट से क्या करते हैं, डिवाइड। फाइव को मैं फिफ्टीन से अगर डिवाइड करूँगी तो क्या आएगा मेरा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री आएगा ना, और उसी थ्री को हम ऊपर वाले थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा। अब थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है, फाइव आया, सेवन फाइव थर्टी फाइव, दोनों को प्लस कर दो, फोर्टी फोर अपॉन में फिफ्टीन, कट ये सकते नहीं है, दोनों सेम टेबल में नहीं आते, ठीक है। डिनोमिनेटर सेम होगा तो न्यूमिनेटर को प्लस कर देना, डिनोमिनेटर डिफरेंट होगा तो पहले एलसीएम ले लेना, फिर इस तरीके से आपको वो करना पड़ेगा। आगे देखते हैं, देखो हम सब्ट्रैक्शन भी इसी तरीके से करते हैं। Thirteen upon twelve minus five upon six, दोनों डिनोमिनेटर क्या है, डिफरेंट है, एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम लेके ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व हमारा इधर आ गया, ट्वेल्व को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे वन, वन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टीन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू आ गया, फाइव टू जा टेन हो गया। अब यहाँ पे थर्टीन में से टेन माइनस कर देंगे, थ्री अपॉन ट्वेल्व हो गया, तो कट जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन अपॉन में फोर आ गया, ठीक है। सब्ट्रैक्शन ऐसे जैसे हम एडिशन करते हैं, ऐड करते हैं रैशनल नंबर में, उसी तरीके से हम इसमें सब्ट्रैक्ट भी करते हैं, बस साइन यहाँ माइनस का जाता है, उसी तरीके से एलसीएम लेके हमें करना है। अब मल्टीप्लीकेशन कहते हैं, कैसे करते हैं, सिंपल है, अगर मैं three upon seven into five upon two दे तो सामने सामने मल्टीप्लाई कर दो, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन, अगर कर सकता तो काट लो, नहीं करता तो उसको आप आगे इसको कट नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे यहाँ पे माइनस थ्री अपॉन फाइव और फाइव अपॉन सेवन है, हमने यहाँ लिख दिया। अब देखो फाइव से फाइव यहाँ पे कट गया, बचा गया माइनस थ्री अपॉन सेवन, उसको हम एज it is लिख देंगे। इस तरीके से हम क्या करते हैं, इसमें मल्टीप्लीकेशन करते हैं। अब हम देखते हैं डिवीजन। डिवीजन कैसे करते हैं, जैसे minus ten divide by two upon three, अब हमारा जब भी हम डिवाइड करते हैं, आपको पहले भी आपने किया होगा, ये हमारा जो है साइन चेंज हो जाता है। डिवाइड जो है वो मल्टीप्लाई में चेंज हो जाता है और टू अपॉइंट थ्री का थ्री अपॉइंट टू हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाता है, ठीक है। रेसिप्रोकल हो गया तो हम करेंगे क्या इसमें मल्टीप्लाई, लेकिन ये हमारा रेसिप्रोकल हो जाता है, साथ में हमारे साइन चेंज हो जाते हैं। जो कट सकता है उसको काट लो, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन, ठीक है। एक एग्जाम्पल और देखो, देखो minus five upon seven divide by three, नीचे वन आ जाएगा इसके। अब यहाँ पे थ्री अपॉन वन का वन अपॉन थ्री हो जाएगा, डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, कोई कर सकता तो काट लो, नहीं तो उसको मल्टीप्लाई कर दो। माइनस फाइव को वन से करेंगे माइनस फाइव, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है। इस तरीके से हम प्लस, एड, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन इसमें हम करते हैं। अब देखो इसके अंदर एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स क्या होता है, जैसे फोर अपॉइंट सेवन का जो एडिटिव इनवर्स है वो माइनस फोर अपॉइंट सेवन, अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव, नेगेटिव है तो पॉजिटिव, ठीक है। एडिटिव यानी कि ऐड करना, हमें इसको, ये इसका एडिटिव इनवर्स हो गया। अब four upon seven plus bracket में minus four upon seven, additive inverse of four upon seven is minus four upon seven. अब इसको जब हम प्लस माइनस माइनस करेंगे, हमारा जो ब्रैकेट है वो ओपन हो जाएगा। फोर अपॉइंट सेवन से फोर अपॉइंट सेवन हमारा कट हो जाएगा और आ जाएगा हमारा जीरो। यहाँ पे भी हम देखें माइनस फोर अपॉइंट सेवन का एडिटिव इनवर्स है फोर अपॉइंट सेवन, अगर हम इसको प्लस करते हैं तो minus four upon seven plus four upon seven plus minus minus हो जाएगा और एक कट जाएंगे तो हमारा आ जाएगा जीरो, ठीक है। एडिटिव इनवर्स में क्या होता है, वो हमेशा उसका ऑपोजिट होता है और हमेशा क्या होता है फिर वो जीरो ही आंसर आता है, ठीक है, इसके अंदर, क्योंकि वो एक नेगेटिव हो जाता है दूसरा पॉजिटिव हो जाता है और तो प्लस माइनस क्या हो जाते हैं वो माइनस हो जाते हैं, ठीक है। ये आपको वैसे पता ही होगा रेसिप्रोकल है ना, फोर अपॉन नाइन का रेसिप्रोकल क्या होगा, फोर अपॉन नाइन का नाइन अपॉन फोर होगा। और जब भी रेसिप्रोकल होता है उस, उसी नंबर का तो हमेशा हमारा वन आता है, क्योंकि वो कट के क्या आएगा, फोर को फोर से कट करोगे वन, नाइन को नाइन से करोगे वन। ऐसे ही minus four upon nine is nine upon four, यहाँ पे minus four upon nine into nine minus nine upon four, तो दोनों को कट करोगे तो वन ही आएगा, क्योंकि ये रेसिप्रोकल हो जाता है ना, और रेसिप्रोकल होने के बाद फिर वन आता है। और जब एडिटिव इनवर्स हम करते हैं तो क्या आता है, हमेशा जीरो आता है, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। बस यही हमारा जो है वो Introduction था, जो मेन मेन चीजें थी वो मैंने आपको सभी Introduction में समझा दी हैं। अब हम इसके जब क्वेश्चंस करेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। सभी वीडियोस चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है यूट्यूब की तरफ से अब आपको वहां पे वीडियोस देखने को मिल जाएंगी, सेम इसी, अ, क्लास सेवन के मैथ्स की, ठीक है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.